फ्यूल नीचे रहेगा नीचे बताएगा जैसे जैसे फ्यूल ज्यादा होता जाएगा टंकी में वैसे वैसे ये लेवल उपर हाई बद दिखाता जाएगा और जैसे हाई है भी अब फिर ये रहो लो हाई लो हाई तो क्या होता नहीं एक इलेक्ट्रिकल वाइर की देफा मद इस फ्यूज मेटर उप्रॉपर काम नहीं करता है कभी-กभी रूकाई nagy एक vidi पे पर पिर कभी हाई चला जाता है तो यहित हुद सब ना है इस दो थे खोग्यात है इसको चेक करने का तरीका यहां देख सकते तो थाउजेन ओम पे हम सेट कर लिए इस नोब को मल्टिमेटर को हमारे बार दो प्रोब आ गया अब क्या करेंगे हमने यहां से जो कपलर है डिस्कनेक कर देंगे हमने खली फियोर गेज को चेक करना है कि गेज प्रपर हमारा काम कर रहा है कि यह दोनों प्रोब को इसके में मिल रहा है ठीक है ना हर चीज का एक राइस्टेंस होता है 321 दीरे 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 एकीस जीरो एकीस से 84, 96, 96, 200, 300, 21 यानि कि हमारा क्या है गेज बिलकूल accurate है गेज को हम रजिस्टेंश चेक कर लिए गेज बिलकूल accurate है लेकिन अब हमने जो point disconnect किया पास में हो यह point disconnect किया हो सकता है कि fault यहां से और इस coupler के बीच में भी हूँ इसकी भी connectivity को हम step by step चेक करेंगे कि connectivity क्या है connectivity पर कर लिए अब जो घंटी का sound बजना चाहिए बस हो गया connectivity पर अब इधर दिखाओ यानि यह point सही है फिर उपर वाला point को यानि कि हमारा यह भी connector सही है इस connector को हम बिठा जेते हैं सबसे पहले अब देखो लगा दिया मैंने गेज भी चालू हो गया अब connectivity चेक करके एक बड़ कंफर्ण करते हैं कि connectivity ओक्या है कि नहीं कि यह कि देख रहे ना हाथ से उठाना इसको रभी इसको गेज को उठाओ आगे ना इसको भी दिखाओ हमारे हाथ को भी इसको भी यानि कि गेज पूरी तरीके से कंफर्ण हो गया कि यह गेज में फोल्ट नहीं है पैसे बरबाद मत करो तुरंती उठाया गेज फड़ा बड़ डाल दिया नहीं गेज कंफर्ण हो गया एको रेट है अब हम इसकी वाइरिंग को टेस्ट करेंगे कि होई वाइरिंग में कहीं ना कहीं फोल्ट है इस दिख्कत कर रहा है है अब हम कौपलर को यह को लगा देते हैं पूरा कपलर बैठी है ठीक है अभी यहां से हम यह उपर उठाएंगे यानि तेल फूल होता है तो उपर उठता है अर्ट खतम होगा तो नीचे गिरेगा तो हम उपर उठाके वहां मीटर में देखो आया कुछ मीटर में तो अभी नहीं दिखा रहा है देखो बिल्कुल नीचे तो बिल्कुल वहां सो नहीं कर रहा है इधर दिखा दो जड़ा लेप्ट साइड का है वह यह कनेक्टर जुड़ा हुआ है कई न कई वाइरिंग है तो वाइरिंग को हम उधेड के चेक करते हैं एक बर वाइरिंग में क्या पंगा अब यह जो कपलर है ना इस कपलर की एक एक Wiring को चेक करते हैं तो मैंने oilpin लगा दी है और इसकी wiring को चेक करते हैं हम तो एक सिकन जाँ आ तर्ज करो जाँ आ ये दोको अब हमने connectivity कर रखी है connectivity में हमारा Beep sound आ रहा है यानि इसमें क्या आ रहा है मूझे छोड़ा लगाओ यानि कि इसमें क्या हो रहा है ग्राउंड आ रहा है ठीक है चलो ठीक है हटाओ उसे तार को पलट दिया वेल्पीन को पलट दिया दूसरे तार में चेक करते हैं कि आप बोल्टे जा रहा पांच बोल्ट की नहीं तो यह मैंने इसमें लगा दिया 20 वोल्ट पे सेट कर दिया ग्राउंड लगा रहे हैं कितना रहा है 4.97 मनें पांच प्रॉक्स पांच बोल्ट आ रहा है यानि दूनों वाइरिंग है वाइरिंग से रिलेटट कोई पंगा नहीं है तो पंगा कहा है वो मीटर के अंतर अभी भी देखो नीचे ही लेवल पर दिखा रह के देख रहा है तो यह कुछ मीटर के अंदर पंगा इसके अभी फूल दिखा रहा था अभी पॉइंट कम दिखाने लगा यानि के मीटर के अंदर पंगा है कुछ हमारा वहां से गेज़ वेज बिल्कुल प्रॉपर है भाई अभी मीटर का मॉस्चर को क्लीन किया है उनकर जरा एक बारी स्विच अभी एक दो तीन पॉइंट दिखा रहा ना देख रहा है तो त्दीन पॉइंट इसमें है अभी सही रीडिंग दिखा रहा जितना डीजल लिए फिर भी हम पंप प्या आया हुए है और इस पंप पे डलवा के एक बार रीडिंग को चेक करेंगे कि तीन पॉइंट से एश्ट्रा हो रहा है कि नहीं हो रहा है फिर उसको चला के चेक करेंगे हमारे गाड़ी सूधरी की नहीं हजार रुपए का डीजल डलवाया है मैंने ठीक है और मीटर को ओन करो अब देखो एक दो तीन चार पांच डंडे आगए ना तीन अब श्राट करो अब उपर के तीन डंडे खा लिए इस टैम में अब देखते हैं हम तो हम ने इसे थोड़ा से लंबा ट्राई लेंगे क्या बात है इससे यह पता पड़ रहे हैं अभी एक डंडे गिरा है और अठासी पे की सतासी पे सुरू किये थे कम सब 20-25 किलमेटर से ज्यादा चल गया तो एक डंडा गिरा है इसका मतलब कि एक को रेठा कहा ने गेज हमारा सही है देख सकते है विचली जा रहे है तोड़ा सही ही गुमारे मैयार तरीके से एक बार पता पड़ जावे भाई इस इस टेप जरूरी है इस टेप मैंने फोल्ट किया खाली मोश्यार आ रहा था उसको हमने क्लीन किया और कुछ भी ने जार जीरो फेमेंट मानके चलो अब पैसे जो मर्जी लेलो यह अलग मैटर है पर जीरो पैसे में इसको सुधारा और गाड़ी बिल्कुल टना टन हो गई साला परिसान कर दिया था यह पॉइंट ही समझ में नहीं आ रहा था तीस तरीके का यह जो पॉइंट है ना इस पॉइंट से आप गाड़ी को टेस्ट करेंगे तो मैं कह रहा हूं कारेंटी के साथ बिल्कुल सैट हो जाएगा प्रॉब्लम छोटा जोटा मिलता है ना तैयर खुसी डबल से हो जाती है पता जी कि हो आकसर मैंने देखा है जो चीजे रुलाती है ना उसके अंदर छोटा ही प्रॉब्लम होता है तो गाड़ी तो भाई बारहाल काफी अच्छी हो गई और सही फोल्ट करने का जो तरीका था उस सही था तो ओके तहींकियो यार फेर मार गयफ था दो गजय है व।को भागजड़ स्टस्वा गते है ट के मारते है कि अे को गग襍 है आदी गरहा तो बड़न Tuesday के जा वाल, तो और ये